नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए हैं। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए हैं दोस्तों चार बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है शरद पूर्णिमा के बारे में। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएंगे यदि आप शरद पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी माता का व्रत करते हो दोस्तों, और शरद पूर्णिमा के दिन दोस्तों यदि आप खीर रखते हो और रात के 12 बजे बाद खीर खाते हो तो दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। पहला फायदा तो आपको यह होगा दोस्तों कि आपकी आयु लंबी होगी और दोस्तों आपके शरीर में किसी भी प्रकार का रोग नहीं रहेगा। दोस्तों यह दो फायदे आपको होंगे, हम आपको पूरी खबर बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है सबरीमाला मंदिर में महिलाओं का प्रवेश दोस्तों इस बार तो नहीं हो सका। दोस्तों इसको देखकर लगता है कि दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था वह फैसला धार्मिक मान्यताओं से हार चुका है। दोस्तों इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर रहेगी दोस्तों, पेटीएम का डाटा किडनैप हो गया दोस्तों, और दोस्तों किडनैपर ने 20 करोड़ रुपए की फिरौती मांगी थी, आखिरकार पुलिस ने पकड़ लिया है। लेकिन दोस्तों हम आपको पेटीएम के डाटा चोरी की पूरी कहानी बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है इग्नू से। हाँ दोस्तों, यदि आप इग्नू के द्वारा दो वर्ष का बीएड करना चाहते हो तो दोस्तों आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आप आवेदन कर सकते हो। हम आपको पूरी खबर बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम लेते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है, यदि आप शरद पूर्णिमा के दिन लक्ष्मी माँ का व्रत करते हो तो दोस्तों आपको लंबी आयु मिलेगी। और दोस्तों यदि आप शरद पूर्णिमा के दिन विष्णु भगवान की भी पूजा करते हो और शरद पूर्णिमा के दिन रखी हुई खीर का भी आप सेवन करते हो तो दोस्तों हम आपको बताएं आपके शरीर में जो असाध्य रोग होगा दोस्तों वह समाप्त हो जाएगा। इस खबर के बारे में हम आपको पूरी रिपोर्ट देने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, पूर्णिमा आती है दोस्तों, लेकिन जो ये शरद पूर्णिमा आ रही है ये सब पूर्णिमाओं से खास पूर्णिमा होती है। हम आपको बताएं दोस्तों इसको शरद पूर्णिमा क्यों कहते हैं दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यह सर्दियों में आती है इसलिए इसको शरद पूर्णिमा कहते हैं। और दोस्तों हम आपको बताएं शरद पूर्णिमा के अंदर जो चंद्रमा से रोशनी आती है दोस्तों वह 16 कलाओं से युक्त होती है दोस्तों। और जब दोस्तों 16 कलाओं से युक्त रोशनी धरती के ऊपर आती है दोस्तों तो वह अमृत की वर्षा करती है। और दोस्तों इस रोशनी के अंदर कोई भी यदि खड़ा रहता है, कोई भी चीज़ इस रोशनी के अंदर रखी रहती है तो दोस्तों वह भी अमृत बन जाती है। और दोस्तों यदि इस अमृत का सेवन हम करते हैं और दोस्तों जब इस अमृत का सेवन हम करते हैं तो दोस्तों हमारे शरीर के अंदर जो भी असाध्य रोग होते हैं वह समाप्त हो जाते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, माना जाता है कि 16 कलाओं वाला पुरुष ही सर्वोत्तम पुरुष माना जाता है। और दोस्तों श्री हरि विष्णु के अवतार भगवान श्री कृष्ण ने 16 कलाओं के साथ जन्म लिया था, जबकि दोस्तों भगवान राम के पास सिर्फ 12 कलाएं थी। हम आपको बताएं दोस्तों, शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा, माता लक्ष्मी और विष्णु जी की पूजा की जाती है। दोस्तों हम आपको यह भी बता देते हैं दोस्तों, शरद पूर्णिमा के दिन खीर भी बनाई जाती है और दोस्तों खीर बनाकर उसे खुले आकाश के नीचे रखा जाता है। हम आपको बताएं दोस्तों, इसके बाद जब शरद पूर्णिमा के दिन रात के 12 बजे बाद खीर का सेवन किया जाता है और दोस्तों यह खीर परिवारजनों के बीच में बांटी जाती है। हम आपको बताएं दोस्तों, खीर खाने का क्या मान्यता है, इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों इसके पीछे यह मान्यता है कि इस खीर में अमृत होता है और दोस्तों यह कई रोगों को दूर करने की क्षमता रखती है। इसलिए दोस्तों शरद पूर्णिमा के दिन रखी हुई खीर का सेवन परिवारजनों के साथ मिलकर करना चाहिए। दोस्तों इससे आपके शरीर में यदि कोई बीमारी है दोस्तों वह आने वाले समय में समाप्त हो जाएगी। दोस्तों ऐसी मान्यता है। दोस्तों अब हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि शरद पूर्णिमा कब मनाई जा रही है इस साल। दोस्तों इस साल शरद पूर्णिमा मनाई जा रही है अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा मनाई जा रही है। और दोस्तों यह शरद पूर्णिमा है 24 अक्टूबर को। हाँ दोस्तों, 24 अक्टूबर बुधवार को शरद पूर्णिमा मनाई जा रही है। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि शरद पूर्णिमा का महत्व क्या है, आखिरकार हम शरद पूर्णिमा क्यों मनाते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, शरद पूर्णिमा का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। मान्यता यह है कि शरद पूर्णिमा का व्रत करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। और दोस्तों हम आपको बताएं, ऐसा कहा जाता है जो विवाहित स्त्रियां इसका व्रत करती है उन्हें संतान की प्राप्ति होती है। जो माताएं इस व्रत को रखती हैं उनके बच्चे लंबी आयु के होते हैं। और अगर कोई कुंवारी कन्या यह व्रत करती है तो दोस्तों उसको मनवांछित पति मिलता है। हम आपको इस बात की भी जानकारी दे दें दोस्तों, शरद पूर्णिमा का जो चांद होता है दोस्तों वह बेहद ही चमकीला होता है दोस्तों। और हम आपको बताएं आसमान भी बिल्कुल साफ होता है, जो दोस्तों इस बात का प्रतीक होता है कि अब मानसून जा चुका है। दोस्तों हम आपको बताएं, खुले आकाश से दोस्तों जब चंद्रमा शरद पूर्णिमा के दिन अमृत की वर्षा करता है दोस्तों, तो हम आपको बताएं दोस्तों कैसा अनुभव प्रतीत होता है। दोस्तों हमारे शरीर को भीतर से शीतलता प्रदान होती है। और दोस्तों, हम आपको बताएं, माना जाता है कि इस दिन चंद्रमा के प्रकाश में औषधिमय गुण मौजूद होते हैं दोस्तों, जिससे कई असाध्य रोगों को दूर करने की शक्ति होती है। दोस्तों, अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि शरद पूर्णिमा की तिथि कब है और इसका शुभ मुहूर्त कब है। हम आपको पहले बताते हैं चंद्र उदय का समय कब है। चंद्र उदय का समय है दोस्तों 23 अक्टूबर 2018 की शाम पाँच बजकर बीस मिनट पर। पूर्णिमा तिथि प्रारंभ कब हो रही है? पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है 23 अक्टूबर 2018 की रात दस बजकर पैंतीस मिनट पर। और दोस्तों, पूर्णिमा तिथि समाप्त हो रही है 24 अक्टूबर की रात दस बजकर चौदह मिनट पर। दोस्तों, अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको शरद पूर्णिमा की पूजा कैसे करनी है, इसकी विधि क्या है। हम आपको बताएं दोस्तों, शरद पूर्णिमा के दिन आपको सुबह उठते ही स्नान ध्यान कर लेना है और दोस्तों उस दिन व्रत का संकल्प ले लेना है। दोस्तों, हम आपको बताएं, यदि आपके घर के अंदर मंदिर है तो दोस्तों वहां पर आप घी का दीपक जलाइए और दोस्तों इसके बाद अपने इष्ट देवता की पूजा करिए। फिर भगवान इंद्र, माता लक्ष्मी की भी पूजा करिए और उसके बाद में धूप बत्ती से आरती करिए। संध्या के समय लक्ष्मी जी की पूजा करें, आरती उतारें और चंद्रमा को अर्घ देकर प्रसाद चढ़ाएं, आरती करें और अब उपवास आप खोल लीजिए। और दोस्तों, शरद पूर्णिमा के दिन रात के 12 बजे बाद अपने परिजनों के साथ दोस्तों खीर का प्रसाद ले। दोस्तों, हम आपको एक बार और बताते हैं कि दोस्तों आज यदि आप खीर बनाते हो, मतलब 24 अक्टूबर को, तो दोस्तों आपको रात को रख देनी है खीर 8 बजे ही। और दोस्तों जब अंधेरा होता है उसके बाद जब 12 बजते हैं दोस्तों, उसके बाद आपको खीर सब परिवारजनों के बीच में खानी है, उसको सुबह नहीं खाना है दोस्तों। दोस्तों हम आपको बताएं, यदि आप शरद पूर्णिमा के दिन रात को 12 बजे बाद खीर का सेवन करोगे अपने परिवारजनों के साथ मिलकर, तो दोस्तों जो भी बीमारी होगी दोस्तों आप लोगों के शरीर के अंदर, वह दोस्तों एकदम समाप्त हो जाएगी। दोस्तों यह है हमारी शरद पूर्णिमा के बारे में पूरी खबर। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है सबरीमाला में महिलाओं के प्रवेश को लेकर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का फैसला धार्मिक मान्यताओं के आगे हार चुका है। इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया था कि दोस्तों किसी भी उम्र की महिला सबरीमाला मंदिर में प्रवेश कर सकती है। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं, धार्मिक मान्यता यह है कि सिर्फ दोस्तों 10 साल से छोटी उम्र की और 50 साल से बड़ी उम्र की महिलाएं सबरीमाला मंदिर में प्रवेश कर सकती है। दोस्तों इसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था दोस्तों, वह धार्मिक मान्यताओं के आगे हार चुका है। और दोस्तों अब भगवान अय्यप्पा का मंदिर का जो द्वार होता है दोस्तों, वह एक महीने के लिए बंद हो गया है। हम आपको बताएं दोस्तों, अब तक दो पत्रकार समेत सात महिलाओं ने ही मंदिर में प्रवेश करने की कोशिश की है, लेकिन प्रदर्शनकारियों के कड़े विरोध के कारण दोस्तों उन्हें प्रवेश किए बिना ही लौटना पड़ा। दोस्तों हम आपको बताएं, रविवार को भगवान अय्यप्पा के श्रद्धालुओं ने दोस्तों तीन तेलुगु भाषी महिलाओं को भी मंदिर नहीं जाने दिया। दोस्तों हम आपको बताएं, जो अय्यप्पा के श्रद्धालु दोस्तों वह यही बात कह रहे हैं कि दोस्तों जो अय्यप्पा है दोस्तों वह ब्रह्मचारी है, इस कारण दोस्तों 10 वर्ष से अधिक और 50 वर्ष से कम उम्र की महिलाओं को मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, ऐसा कहना है दोस्तों सबरीमाला के श्रद्धालुओं का। देखना है दोस्तों आने वाले समय में सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में क्या फैसला लेता है। दोस्तों हम आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर दोस्तों रिव्यू पिटीशन डाली गई है और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट इन रिव्यू पिटीशन के ऊपर फैसला सुनाएगा। देखना है दोस्तों आने वाले समय में क्या महिलाएं सबरीमाला मंदिर के अंदर प्रवेश कर पाएगी या नहीं, इसके बारे में दोस्तों हम आपको आगे बताते रहेंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है पेटीएम के बारे में। हाँ दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे हैं कि पेटीएम का गोपनीय डाटा कुछ लोगों ने चोरी कर लिया था और दोस्तों चोरी करने के बाद पेटीएम के जो मालिक है दोस्तों विजय शेखर, उनसे 20 करोड़ रुपए की फिरौती मांगी थी। इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, भारत देश की मोबाइल वॉलेट की नामी कंपनी पेटीएम का गोपनीय डाटा चोरी करके मालिक से विजय शेखर से 20 करोड़ रुपए की रंगदारी मांगने का मामला सामने आ रहा है दोस्तों। और दोस्तों हम आपको बताएं, यह मामला दर्ज करवाया गया है नोएडा थाना सेक्टर 20 के अंदर। हम आपको बताएं दोस्तों, नोएडा थाना सेक्टर 20 ने अब तक एक महिला कर्मचारी जो कि दोस्तों कंपनी की वाइस प्रेसिडेंट है और दोस्तों उसके पति और एक कर्मचारी को गिरफ्तार कर लिया है। दोस्तों इन तीन लोगों ने ही पेटीएम का गोपनीय डाटा चोरी किया था। हम आपको बताएं दोस्तों, पुलिस के अनुसार गिरफ्तार महिला वाइस प्रेसिडेंट का नाम सोनिया धवन है और दोस्तों सोनिया धवन विजय शेखर की निजी सचिव भी थी। हम आपको बताएं दोस्तों, उसने एक अन्य कर्मचारी देवेंद्र की मदद से कंपनी का गोपनीय डाटा चोरी कर लिया और दोस्तों उसके बाद कंपनी के मालिक को ब्लैकमेल करने लगी। और दोस्तों हम आपको बताएं, ब्लैकमेल करने के दौरान 20 करोड़ रुपए मांगने लगी। हम आपको यह भी बताएं दोस्तों, जो सोनिया का पति है रूपक जैन, दोस्तों वह भी इसके अंदर शामिल था। हम आपको बताएं दोस्तों, कंपनी के senior vice president Vijay Shekhar Sharma के भाई अजय शेखर शर्मा की शिकायत पर थाना सेक्टर 20 में इस मामले की रिपोर्ट दर्ज कराई गई है। पुलिस के अनुसार आरोपी सितंबर महीने से कंपनी के मालिक से 20 करोड़ रुपए की फिरौती मांग रहे थे। दोस्तों, फिरौती न देने पर आरोपी कंपनी का डाटा सार्वजनिक करने की धमकी दे रहे थे। दोस्तों, बताया जा रहा है कि कंपनी के मालिक ने आरोपियों को दो लाख रुपए भी दे दिए थे, लेकिन दोस्तों आरोपी 20 करोड़ रुपए की मांग कर रहे थे। दोस्तों, हम आपको बताएं आरोपियों को पकड़ लिया गया है, लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं आजकल डाटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, इसलिए दोस्तों आप अपने अपने डाटा की सेफ्टी कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आजकल कंप्यूटर का ज़माना है। दोस्तों इसके अंदर डाटा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए दोस्तों आप अपने अपने डाटा की सिक्योरिटी कर लीजिए। दोस्तों कहीं पर पेटीएम जैसा मामला आपके साथ भी ना आए। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, यदि आप इग्नू से दो वर्षीय बीएड करना चाहते हो तो दोस्तों आप लोगों के लिए खुशखबरी है। हम आपको बताएं इग्नू ने दोस्तों दो वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम के लिए जो आवेदन मांगे जा रहे हैं दोस्तों उसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू ने दो वर्षीय बीएड बैचलर ऑफ एजुकेशन के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है। दोस्तों जो भी छात्र इच्छुक है बीएड करने के, दोस्तों वह 15 नवंबर तक इग्नू की वेबसाइट जो कि हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दी है, वहां पर जाकर दोस्तों ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों इग्नू के अनुसार आवेदन करने वाले सभी छात्रों के लिए दिसंबर में लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसमें सफल होने वाले छात्रों को ही बीएड में दाखिला दिया जाएगा। हम आपको बताएं दोस्तों लिखित परीक्षा की तारीख भी जल्द ही घोषित कर दी जाएगी। बीएड पाठ्यक्रम हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में संचालित होगा। और दोस्तों हम आपको बताएं पाठ्यक्रम में दाखिला लेने के लिए दोस्तों वही छात्र आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने कला, विज्ञान, वाणिज्य की स्नातक और परास्नातक परीक्षा में पचास फीसदी या बीटेक परीक्षा में पचास फीसदी अंक हासिल किए हैं। दोस्तों हम आपको बताएं साथ ही प्राथमिक शिक्षण के लिए प्रशिक्षण प्राप्त और एनसीटीई में अधिकृत संस्थान से शिक्षक शिक्षण कार्यक्रम पूरा कर चुके अभ्यर्थी भी पाठ्यक्रम के लिए आवेदन करने योग्य होंगे। दोस्तों यदि आप इग्नू से दो वर्षीय बीएड करना चाहते हो तो दोस्तों आप 15 नवंबर तक आवेदन कर सकते हो। यह हमारी आज की संपूर्ण खबरें। आप हमारा जो चैनल आज की खबर उसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।